आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बारिश हो गई भाई, क्या बात है, मज़ा आ गई। बात करेंगे दोस्तों आज हम वारिस पंजाब दे और खालसा वाहिर की। बहुत बड़ा खुलासा हुआ है दोस्तों कि इसकी अमृतपाल की प्राइवेट आर्मी है और A K F Anandpur Khalsa force बहुत ही ज़्यादा डेंजरस सुसाइड बॉम्बर्स ये तैयार तैयार कर रहा था, ये तक बोला गया है और बड़ा ही एक भयानक प्लान सामने आया है। ठीक है, इंटेलिजेंस एजेंसीज ने मीटिंग में ये सारी चीज़ें बताई थी और ये भी बोला था कि जिनको भी हम अरेस्ट करेंगे उनको या तो नॉर्थ ईस्ट की जेल में डाल दो या साउथ की जेलों में भरेंगे, क्योंकि अगर हमने पंजाब की जेल में डाला तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। क्या प्रॉब्लम होगी? पंजाब की जेल में प्रॉब्लम ये होगी जैसे अजनाला में हुई थी कि वहाँ पे अभी सपोर्टर्स हैं और अभी भी हालात बहुत ज़्यादा नाजुक हैं। ठीक है, तो काफ़ी दिक्कतें हैं। अभी भी अमृतपाल हाथ नहीं आया है, येट नॉट अरेस्टेड, कहाँ है नहीं पता, परिवार वाले कोर्ट चले गए हैं कि जो हो रहा है गलत हो रहा है। हम बात करेंगे दोस्तों एक एक चीज़ की, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अमृतपाल की और हम सबको पता है कि अमृतपाल भिंडरा वाले को पूरा का पूरा कॉपी करता है। ये ज़बरदस्त ऑडियो बुक भिंडरा वाले and the operation blue star, शानदार ऑडियो बुक, आपको पूरा बैकग्राउंड और पूरी कहानी पता चल जाएगी खालिस्तान की। मेरा जो फेवरेट चैप्टर है इसमें खालिस्तान की मांग, इसमें पूरा बैकग्राउंड समझाया कि आखिरकार हुआ क्या। तो किताबें आपको ऑडियो बुक फॉर्म में मिलेंगी कहां पे? Kukufm पे, जो कि भारत का number one audio show platform है। दस हज़ार से ज़्यादा ऑडियो शोज, पच्चीस लाख से ज़्यादा पेड सब्सक्राइबर, दो नए फीचर, स्लीप टाइमर मोड, आप ऑडियो शो का टाइम सेट कर सकते हैं, ड्राइव मोड गाड़ी चलाते चलाते आप ऑडियो शो को सुन सकते हैं। मेरी फेवरेट पर्सनल जो ऑडियो बुक है वो है how to win friends and influence people by Dale Carnegie. और मैं इसीलिए Kukufm सुनता हूँ पिछले दो सालों से, क्योंकि मुझे किताबों का खर्चा बच जाता है और काफ़ी ज़्यादा ज्ञान भी मिलता है। अभी अगर बात करें तो कूपन कोड आपको यूज़ करना है SGS50, आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा, यानी कि नाइन्टी नाइन का सब्सक्रिप्शन सीधा फोर्टी नाइन में। तो कूपन कोड यूज़ करिए आप SGS50, ठीक है, फिफ्टी परसेंट ऑफ, लेकिन ये सिर्फ फर्स्ट मंथ के लिए वैलिड है। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करेंगे, प्ले स्टोर पर डायरेक्ट होंगे, आपको डाउनलोड करिए, कूपन कोड को अप्लाई करिए और ज़बरदस्त डिस्काउंट का फायदा उठाइए। चलिए, तो वारिस पंजाब दे, आनंदपुर खालसा फोर्स, ये सारी चीज़ें on the lines of the Khalistan tiger force and a human bomb squad, ये तीन बहुत बड़ी प्लानिंग थी। ठीक है, एक एक करके पॉइंट्स तो देखते हैं। सबसे पहले तो सिक्योरिटी एजेंसी ने अलर्ट किया है कि हमको इनपुट्स मिले हैं कि Amritpal Singh जो है वो ड्रग एडिक्शन सेंटर्स और गुरुद्वारों को यूज कर रहा है वेपन्स के स्टॉक पाइलिंग के लिए।
2012 में ये दुबई गया था एज अ ट्रक ड्राइवर, वहाँ पे जसवंत सिंह रोड के संपर्क में आया, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज का कहना है। और जसवंत सिंह रोड के जब संपर्क में आया तो इसके बाद फिर जो अवतार सिंह खांडा है उसके भी संपर्क में आया, और वही मेन हैंडलर है इसका, वही मेन हैंडलर है। और इसको जॉर्जिया भी भेजा गया है ट्रेनिंग के लिए, ये भी इंटेलिजेंस एजेंसी ने बताया। जॉर्जिया क्यों भेजा गया पता नहीं इसका, लेकिन इसको जॉर्जिया भेजा गया। मेन जो इसके राइस के पीछे है ना, ये अवतार सिंह खांडा ही है, जो कि परम सिंह जीत पम्मा का मेन एसोसिएट है, जो कि बब्बर खालसा, आपको पता ही है बब्बर खालसा एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहा है इसके जो, इसका जो राइज हुआ एकदम से, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आया, हम सबको पता है इसकी ताजपोशी हुई, और पिछले छः महीने से ये बहुत ज़्यादा एक्टिव है। और फंडिंग ये भी बोला कि पाकिस्तान लिंक्स पूरा यहाँ पे हमने साबित कर दिया। इंटेलिजेंस एजेंसी ये कह रही है कि जो लिंक्स हैं, आईएसआई इसको फंड कर रहा है, पाकिस्तान इसको फंड कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये हेट्रेड स्पीच देता था, वॉयलेंट स्पीचेस, खालिस्तान की ओपन मांग करता था। और वॉयलेंट स्पीच में ये बोलता था कि देखो जो तुम्हारी सरकार है वो तुमको तुम्हारे लाइसेंस छीन रही है, तुमको डिसार्म कर देगी, फिर जेनोसाइड होगा जैसे ज्यूज के साथ हुआ था। तो इस तरीके की खतरनाक स्पीचेस जो है इसके बारे में हमको देखने को मिली है। साथ ही साथ एजेंसीज का ये भी कहना है, ये पूरा मीटिंग में बाकायदा बताया गया, ये भी यहाँ पे कहना है कि सबसे बड़ी जो हमको चिंता है वो जो माइग्रेंट लेबरर जो पंजाब में आते हैं, जो बिहार यूपी के हैं, वो बहुत बड़े खतरे में है इस समय, ठीक है। जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ेगा तो दिक्कत है। लेकिन जो सबसे बड़ा सिरदर्द बना था वो था खालसा वाहिर कैंपेन। ये दोस्तों संडे से लॉन्च होने वाली थी और यही, यही एक ऐसी कैंपेन थी जिसने केंद्र को अलर्ट कर दिया। खालसा वाहिर कैंपेन में क्या था, हर दिन 20 किलोमीटर हम पंजाब में जाएँगे, सिखों को पकड़ो, जितने भी सिख हैं उनको बैप्टाइज करो, उनको असली सिख बनाओ, समझ रहे हो, यानी कि एक पूरी की पूरी आर्मी तैयार करो, ऑफ द लाइन्स आप ये कह सकते हो। तो इतनी ज्यादा परेशानी वाली। अब इसमें बताया गया कि जो सिख नहीं मान रहे थे, कुछ ऐसे भी, जैसे देखिए बहुत सारे तो अपोज, लेकिन डर के मारे वो कुछ नहीं बोल रहे थे क्योंकि इतना भयानक इसको सपोर्ट मिला था। ये इतनी ज्यादा डेंजरस लाइंस पे आगे बढ़ रहा था। तो इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बोला कि इसकी पूरी आर्मी है, आनंदपुर खालसा आर्मी, इसने पूरी फोर्स बना के रखी हुई है और ये रिक्रूट कर रहा है, उनको वेपन्स दे रहा है। इनके लोगों ने आईईडी बनाए, एक्सप्लोसिव बनाए और जगह जगह प्लांट किए, बहुत बड़ा सिरदर्द। तो ये जो इनपुट, जितने भी हमको इनपुट्स मिले हैं इंटेलिजेंस एजेंसीज को, उन्होंने यही बोला है कि पाकिस्तान आईएसआई और खालिस्तान सिंपैथाइजर्स का बहुत बड़ा हाथ है। अभी हमने देखा कि ब्रिटेन में क्या हुआ, यूके में भैया जो खालिस्तान के सपोर्टर्स हैं, प्रो खालिस्तानी, उन्होंने झंडा जो है वो भारत का जो है उसमें वो इट वॉज टेकन डाउन, तो फिर वहां पे जो कमिश्नर है उनको समन किया गया है। तो ये जो ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन है इसमें सेवरल आर्म्स एंड एनिमेशन जो है एकेएफ के मिले। अब देखिए जो इसमें हथियार मिले हैं, बहुत बड़ी बात है, उनमें लिखा है एकेएफ बाकायदा, जो हथियार मिले हैं ना उनमें AKF लिखा हुआ है, तो ये भी एक बड़ी परेशानी की बात है, मार्किंग ऑन देम। अब जैसा कि हमने बताया कि it is illegally being stockpiled, जितने भी ड्रग एडिक्शन सेंटर जो ये कथित तौर पे यूज करता था और कहता था कि हम तो ड्रग की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है पंजाब में तो हम उसको सही कर रहे हैं, लेकिन उसको वेपन्स के लिए यूज करता था, आर्मी के लिए, कि मतलब चलो यहीं से ही अपना कैंपेन लॉन्च करेंगे, और गुरुद्वारों को भी ये यूज करता था, ठीक है। ये सब रिपोर्ट्स में आया है, सब इंटेलिजेंस एजेंसीज का कहना है, ठीक है। तो जो यूथ्स थे they were admitted to de addiction centres, used to be indoctrinated. अब जितने भी जो यहाँ पे ड्रग एडिक्शन सेंटर्स थे उनमें यूथ आते थे, और जो युवा आते थे उनको उनका माइंड वॉश किया जाता था, ब्रेन वॉश किया जाता था और बताया जाता था कि बहुत ज्यादा जरूरी है खड़ा होना सिखिज्म के लिए, लेकिन ये गलत तरीके से बताता था, ठीक है। खालिस्तान का मेन सपोर्ट तो दे दो बंदूक इनको, पूरा बंदूक, पूरी प्रॉपर प्लानिंग थी आर्मी रेस करके इंसर्जेंसी या अलग करना यहां पे, ठीक है। और उसके बाद फिर वही चीज है कि, अ, जो स्लेन टेररिस्ट, बहुत सारे आतंकियों के नाम बताए जाते थे कि ये देखो ये धर्म के लिए शहीद हो गए, ये देश के लिए शहीद हो गए, मतलब खालिस्तान के लिए शहीद हो गए, तो तुमको भी यही करना है, ये सब बोला था। शहीदी समागम जो मेमोरियल इवेंट्स थे, बाकायदा एकदम सोची समझी साजिश थी, ठीक है, मतलब एकदम प्लान्ड तरीके से वहीं पे ये जाता था जहां पे इसको सिंपैथीज मिले। वही बता रहा ना कि देखिए पंजाब को इग्नोर किया गया है, नो डाउट इग्नोर किया गया है। पंजाब में अगर डेवलपमेंट होता तो ये बात होती ही नहीं। जहां पे भी पंजाब एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम रहा है, और जब भी एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम रहेगा, हमेशा अगर कोई एक बड़ा लीडर आया तो लोग उसके सपोर्ट में चले जाएंगे। पंजाब में बहुत बड़ी दिक्कतें हैं और आप अगर उसको सॉल्व नहीं करेंगे तो आज अमृतपाल कल कोई और आ जाएगा। तो सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि अभी तो आम आदमी पार्टी की सरकार है, आम आदमी पार्टी की सरकार को बहुत ही अच्छे से डेवलपमेंट राज्य का करना चाहिए, प्लस केंद्र को भी बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि पंजाब से ही भारत शुरू हुआ बेटा, रेवोल्यूशनरीज पंजाब से ही निकले, और आज भी पाकिस्तान पंजाब से ही चल रहा है, समझ रहे हो, पाकिस्तान का जो पंजाब है, तो इसीलिए हमको ध्यान देना पड़ेगा। एनीवे, जो भी होगा हम आपको बताएंगे। ये शानदार ऑडियो बुक भिंडरावाले and the operation blue star आप जरूर सुने, और ये आप सुन सकते हैं Kukufm पे। और अगर हम अभी बात करें तो कूपन कोड SGS50 आपको यूज करना, आपको 50% ऑफ मिलेगा, यानी कि 99 का सब्सक्रिप्शन 49 में, और फर्स्ट मंथ के लिए वैलिड है। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया, लिंक को क्लिक करें, आपको डाउनलोड करें और ज़बरदस्त डिस्काउंट का फ़ायदा उठाएं, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। Thank you so much.